नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और दोस्तों, आज हम पढ़ रहे हैं राजस्थान बोर्ड की कक्षा दस की सामाजिक का सातवां पाठ, जिसका नाम है राज्य सरकार। और इस पाठ में हम पढ़ेंगे राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद तथा विधान परिषद और विधानसभा के बारे में कि ये दसवीं बोर्ड की जो किताब है उसके आधार पर हम इसमें पढ़ेंगे। पूरी जो ऑथेंटिक किताब है और इसी के आधार पर मैं जो आने वाले एग्जाम्स की तैयारी करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं पाठ नंबर सात, जिसका नाम है राज्य सरकार। तो राज्य सरकार का जो विधानमंडल होता है उसका गठन और कार्य किस प्रकार होता है और इन सभी की जानकारी और निर्वाचन, उनकी शक्तियाँ, कार्य, ये सभी इस वीडियो में हम देखेंगे। तो आइए देख लेते हैं, सातवां पाठ है ये राज्य सरकार का। तो सबसे पहला टॉपिक है अपना राज्य विधानमंडल का गठन एवं कार्य। तो दोस्तों, संविधान के द्वारा भारत के प्रत्येक राज्य में एक विधानमंडल की व्यवस्था की गई है। ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारत के प्रत्येक राज्य में कितने विधानमंडल की व्यवस्था की गई है, तो वो है जो एक विधानमंडल की व्यवस्था की गई है। अब पूछा जा सकता है कि अनुच्छेद कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत ये कहा गया है, तो वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो आइए देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा, यानी कि अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में है जो ये स्पष्ट कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा जो राज्यपाल तथा कुछ राज्यों में दो सदनों, कुछ में से और कुछ में जो एक सदन से मिलकर बनेगा। यानी कि जो विधानमंडल होता है वो किन्हीं किन्हीं राज्यों में दो सदन हो सकते हैं और किन्हीं राज्यों में एक सदन तथा उसके राज्यपाल से मिलकर बनता हो। जिन राज्यों में दो सदन होंगे उनके नाम क्रमशः विधानसभा और विधान परिषद होंगे। यानी कि जिन राज्यों में दो सदन हैं उनके नाम क्रमशः यानी कि विधानमंडल में जो होंगे वो विधानसभा और विधान परिषद होंगे। और प्रत्येक राज्य में जनता द्वारा वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचित प्रतिनिधियों का एक सदन होता है। विधानमंडल के इस सदन को हम विधानसभा कहते हैं। और जिन राज्यों में विधानमंडल का दूसरा सदन है उसे विधान परिषद कहते हैं। राज्यों के विधानमंडल एक सदनात्मक हो या द्विसदनात्मक, इस बात का निर्णय का अधिकार जो है वो राज्य में निर्वाचित प्रतिनिधियों तथा भारतीय संसद को है। किसी भी राज्य में कितने मंडल होंगे, यानी कि विधान परिषद होगा या विधानसभा होगी, तो इस बात का निर्णय है जो उस राज्य में निर्वाचित जो प्रतिनिधि हैं और भारतीय संसद में जो ये शक्ति उनको प्राप्त है। वर्तमान समय में केवल भारतीय संघ में सात राज्यों, जिसमें उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, महाराष्ट्र, कर्नाटक, बिहार, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में, यहाँ पे द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका व शेष राज्यों में एक सदनात्मक व्यवस्थापिका है। अब बात करते हैं द्विसदनात्मकता व्यवस्थापिका वाले इन सात राज्यों में राज्य विधानमंडल के कितने अंग होते हैं, तो उसमें तीन अंग होते हैं। पहला अंग है इसमें राज्यपाल, दूसरा अंग होता है इसमें विधानसभा, लेजिस्लेटिव असेंबली कहा जाता है, और जिसे प्रथम या फिर निम्न सदन भी कहते हैं। और तीसरा होता है इसमें विधान परिषद, जिसको लेजिस्लेटिव काउंसिल कहा जाता है, जिसको द्वितीय या फिर उच्च सदन कहा जाता है। जैसा लोकसभा और राज्यसभा में होता है वैसा ही इनका जो नाम रखा जाता है। अब देखते हैं इसमें हम विधानसभा का गठन। तो विधानसभा का जो गठन होता है वो विधानमंडल का प्रथम और लोकप्रिय सदन के रूप में होता है। अब किसी भी विधानसभा में कितने सदस्य होंगे, उनकी संख्या का निर्धारण किस प्रकार होगा, उसका हम इसमें देखेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक है अपना पॉइंट है इसमें सदस्य संख्या। तो संविधान में राज्य की विधानसभा के सदस्यों की केवल न्यूनतम और अधिकतम संख्या निश्चित की गई है, यानी कि कम से कम और अधिक से अधिक संख्या का है जो इसमें संविधान में उल्लेख मिलता है। संविधान के अनुच्छेद 170 काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये 170 अनुच्छेद। इसके अनुसार राज्य में जो विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या है वो तो हो सकती है 500। जैसे अभी राजस्थान में 200 है, ऐसे आ, किसी भी राज्य में अधिकतम है जो 500 हो सकती हैं और न्यूनतम हो सकती हैं 60। जैसे सबसे कम है जो इसमें, जैसे दिल्ली में है, वो वैसे राज्य नहीं है लेकिन वहाँ पे भी है जो 60 कम से कम है जो न्यूनतम है जो जो छोटे राज्य हैं वहाँ पे कम से कम 60 होना ज़रूरी। और चुनाव के लिए प्रत्येक राज्य को भौगोलिक आधार पर उनके अलग-अलग निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है और उनको इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि प्रत्येक विधानसभा में विधानसभा का प्रत्येक जो सदस्य हैं कम से कम पिचहत्तर हज़ार जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करे, यानी कि एक एमएलए जो होता है वो पिचहत्तर हज़ार की आबादी जो वोटर होते हैं उनका प्रतिनिधित्व करता है। सेकंड है स्थान आरक्षण, रिजर्वेशन। तो राज्यों की विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए स्थानों के आरक्षण की व्यवस्था की गई है। जो पिचानवे जो संविधान संशोधन हुआ था 2009 में, इसमें जो ये व्यवस्था की गई है और ये जनवरी 2020 तक के लिए है।
राज्य की विधानसभा के निर्वाचन के बाद यदि संबंधित राज्य का राज्यपाल यह अनुभव करता है कि विधानसभा में भारतीय आंग्ल समुदाय को उचित प्रतिनिधित्व नहीं मिला है तो वह उस समुदाय के एक सदस्य को, कितना सदस्य को? एक सदस्य को विधानसभा में मनोनीत कर सकता है। मनोनीत करता है राज्यपाल अगर उनको लगता है कि आंग्ल भारतीय समुदाय का एक भी प्रतिनिधित्व नहीं हुआ है इसमें तो राज्यपाल को ये शक्ति प्राप्त है कि वह कम से कम एक सदस्य को, कम से कम नहीं, एक सदस्य को जो विधानसभा में मनोनीत कर सकता है। ये राज्यपाल के पास में शक्ति होती है। बात करते हैं निर्वाचन पद्धति की। तो निर्वाचन पद्धति में क्या होता है, जो आंग्ल भारतीय समुदाय हैं उनके नामजद सदस्य को छोड़ के बाकी जितने भी जो विधानसभा के अन्य सभी सदस्यों का जो मतदाताओं के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुनाव होता है, जितने भी एमएलए हैं आंग्ल भारतीय समुदाय के अलावा, उन सभी का जो चुनाव है वो मतदाताओं के द्वारा प्रत्यक्ष रूप में होता है। चुनाव के लिए वयस्क मताधिकार और संयुक्त निर्वाचन प्रणाली तथा साधारण बहुमत की पद्धति अपनाई गई है और सभी निर्वाचन क्षेत्र एकल सदस्यीय होते हैं, यानी कि एक निर्वाचन क्षेत्र में एक ही सदस्य एमएलए बनता है। बात करें सदस्यों की योग्यता की, जो एमएलए बनते हैं उनकी योग्यता क्या-क्या होनी चाहिए। तो विधानसभा की सदस्यता के लिए व्यक्ति को निम्नलिखित योग्यताएं प्राप्त होनी चाहिए। पहली योग्यता है कि ये सबके लिए लागू है, वह भारत का नागरिक हो। एमएलए बनने के लिए कम से कम उसकी आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। इसके अलावा वह भारत सरकार या राज्य सरकार के अधीन किसी लाभ के पद को धारण किए हुए न हो। और चौथा है इसमें, वह पागल या दिवालिया घोषित न किया जा चुका हो। इसके अलावा वह संसद या राज्य के विधानमंडल द्वारा निर्धारित शर्तों की पूर्ति करता हो। ये पाँच है जो इसमें योग्यता होनी चाहिए एक एमएलए बनने के लिए। फिर नेक्स्ट टॉपिक है अपना सदस्यों की सदस्यता का अंत। तो विधानमंडल के जो दोनों सदन हैं उनकी सदस्यता का अंत निम्न प्रकार किसी भी परिस्थिति में हो जाता है। जैसे पहला कारण है, कोई भी व्यक्ति यदि राज्य विधानमंडलों के दोनों सदस्यों का सदस्य निर्वाचित हो जाता है, अगर कोई व्यक्ति, एक व्यक्ति दोनों सदन के लिए निर्वाचित हो जाता है तो उसको है जो एक सदन से उसको अपना त्याग पत्र देना पड़ता है। इसी प्रकार कोई भी व्यक्ति राज्य के विधानमंडल और संसद दोनों का सदस्य एक साथ नहीं रह सकता है। अगर कोई एमएलए भी बन गया और एमपी भी बन गया तो उसको किसी भी एक पद से अपना त्याग पत्र देना पड़ता है। इसके अलावा दूसरा कारण है कि कोई भी सदस्य यदि विधानमंडल से संबंधित सदन की बैठक में सदन की आज्ञा के बिना लगातार साठ दिन तक अनुपस्थित रहता है तो भी उसकी सदस्यता रद्द हो सकती है। तीसरा कारण है, यदि किसी सदस्य सदन का सदस्य हो चुकने के बाद उसमें सदस्यता के लिए निर्धारित योग्यता नहीं है या उनमें कोई अयोग्यता पैदा हो जाती है तो भी उसको जो उसका सदस्यता निर्धारित जो है वो रद्द कर दी जाती है, उसकी सदस्यता समाप्त कर दी जाती है। अब बात करते हैं अगर हम कार्यकाल की, तो राज्य विधानसभा का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्ष का होता है और राज्यपाल के द्वारा इसे समय से पूर्व भी भंग किया जा सकता है। परंतु यदि संकट काल की घोषणा परिवर्तन में हो तो संसद विधि द्वारा विधानसभा का कार्यकाल भी बढ़ाया जा सकता है, जो एक बार में एक वर्ष से अधिक नहीं का होगा। तो संसद को भी ये शक्ति प्राप्त है कि वो किसी भी विधानसभा का कार्यकाल एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ा सकती है अधिकतम। और किसी भी अवस्था में संकट काल की घोषणा समाप्त होने जाने के बाद ये छः माह की अवधि से नहीं होगा। अब बात करते हैं कि विधानसभा में जो पदाधिकारी कौन-कौन होते हैं। तो प्रत्येक राज्य की विधानसभा में दो मुख्य पदाधिकारी होते हैं, जिनको हम एक तो स्पीकर कहते हैं, अध्यक्ष कहा जाता है, और सेकंड होता है उपाध्यक्ष, जिसको हम डिप्टी स्पीकर कहते हैं। अगर हम राजस्थान की बात करें तो अभी वर्तमान में 2020 में राजस्थान विधानसभा के जो अध्यक्ष हैं, स्पीकर हैं, वो नाथद्वारा से जो निर्वाचित सदस्य हैं सी पी जोशी जी, वो है जो राजस्थान विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष हैं। तो ये जो स्पीकर होते हैं और ये ये भी एक एमएलए ही होते हैं। इन दोनों का चुनाव विधानसभा के सदस्य अपने सदस्यों में से ही करते हैं, यानी कि जो एमएलए चुन के जाते हैं उन्हीं में से फिर उनका चुनाव किया जाता है। और इनका कार्यकाल भी विधानसभा के कार्यकाल तक होता है, यानी कि इनका कार्यकाल भी पाँच वर्ष ही होता है। और अगर बीच में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष चाहे तो अपना त्यागपत्र भी दे सकते हैं। जो विधानसभा के अध्यक्ष हैं वो अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को देते हैं और उपाध्यक्ष जो अपना त्यागपत्र है वो अध्यक्ष को दे सकते हैं। इन दोनों को <clears throat> विधानसभा सदस्यों के बहुमत द्वारा स्वीकृत प्रस्ताव के आधार पर हटाया भी जा सकता है, किंतु इसके लिए एक शर्त है कि इस प्रकार का प्रस्ताव की सूचना चौदह दिन पूर्व अध्यक्ष या उपाध्यक्ष जिसके भी विरुद्ध हम प्रस्ताव पारित कर रहे हैं उनको पहले सूचना देना आवश्यक होगा। अब बात करेंगे कि विधानसभा का जो अध्यक्ष होता है उनके क्या-क्या अधिकार हैं और उनके क्या-क्या कार्य हैं, उनके पास क्या-क्या पावर होता है, उनके बारे में हम आप पढ़ेंगे। तो विधानसभा के अध्यक्ष के अधिकार तथा कार्य निम्न प्रकार होता है। तो पहला जो मेन कार्य होता है वह होता है कि विधानसभा की बैठकों की अध्यक्षता करता है। जो विधानसभा का अध्यक्ष होता है वह विधानसभा की बैठकों का अध्यक्ष अध्यक्षता करता है और सदन की कार्यवाही का संचालन करता है। दूसरा जो कार्य है वो है सदन में शांति और व्यवस्था बनाए रखना, इसका मुख्य उत्तरदायित्व है तथा इस हेतु उसे समस्त कार्यवाह आवश्यक कार्यवाही करने का अधिकार भी है जो मिलता है। तीसरा कार्य है विधानसभा अध्यक्ष का, वह है सदन का कोई सदस्य सदन में उसकी आज्ञा से ही भाषण दे सकता है, बिना विधानसभा अध्यक्ष की आज्ञा से भाषण नहीं दे सकता है। और वह सदन की कार्यवाही में ऐसे शब्दों को निकाले जाने का आदेश दे सकता है जो असंसदीय या अशिष्ट हैं। सदन के नेता के परामर्श से वह सदन की कार्यवाही को का जो क्रम होता है उसको भी निश्चित कर सकता है। और और भी इनके कार्य हैं, तो अगला कार्य है इसमें वह प्रश्नों को स्वीकार करना करता है या नियम विरुद्ध होने पर उन्हें अस्वीकार भी करता है। वह मतदान के पश्चात परिणाम की घोषणा भी विधानसभा अध्यक्ष करता है। अगर बात करें हम सामान्य परिस्थितियों में तो वह सदन में मतदान में भाग नहीं लेता है। जो विधानसभा अध्यक्ष होता है वह सदन में मतदान में अपना भाग नहीं लेता है। लेकिन यदि किसी प्रश्न पर पक्ष और विपक्ष बराबर मत आ जाए तो वह निर्णायक मत का प्रयोग करता है। यानी कि मान लो आ, किसी विधानसभा में जो पक्ष और विपक्ष के बराबर मत पड़ जाते हैं तब है जो विधानसभा का जो अध्यक्ष होता है वह कास्टिंग वोट का प्रयोग यानी कि निर्णायक मत का प्रयोग करता है। कोई विधेयक धन विधेयक मनी बिल है अथवा नहीं, इसका निर्णय भी अध्यक्ष ही करता है। दसवां है, दल बदल संबंधी याचिकाओं पर निर्णय देता है। इसके अलावा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में इन सभी कार्यों का संपादन उपाध्यक्ष करता है। जब अध्यक्ष अनुपस्थित रहते हैं सदन में तब उनका जो सारे कार्य हैं वो उपाध्यक्ष है जो संपादित कर सकते हैं। ये तो पढ़ा हमने विधानसभा के बारे में, जो कि राजस्थान में एक विधानसभा है। इसी तरह अब हम पढ़ेंगे विधान परिषद। तो विधान परिषद का जो गठन है वो किस प्रकार होता है वो हम इसमें पढ़ेंगे। तो विधानसभा को विधान परिषद की उत्पत्ति तथा समाप्ति के लिए संसद की सिफारिश करने का अधिकार है। यानी कि विधानसभा को विधान परिषद की उत्पत्ति, उसके सर्जन करने की और उसको उन्मूलन करने की जो शक्ति है वो संसद से सिफारिश करने का जो अधिकार है वो विधानसभा को दिया गया है। अगर बात करें हम अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर की, तो उसके अनुसार विधानसभा अपनी पूरी सदस्य संख्या के बहुमत से तथा उपस्थित व मतदान करने वाले सदस्यों की संख्या के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर देती हैं तो उस संसद उस राज्य के विधान परिषद की सर्जन अथवा समाप्ति के लिए कानून बनाएगी। कुल मिला के इसमें यह है कि विधानसभा के जितने भी सदस्य हैं तो उनमें उपस्थित व मतदान करने वाले सदस्यों का जो दो तिहाई बहुमत से अगर वो प्रस्ताव पारित कर देती हैं तो संसद उसके लिए विधान परिषद बनाने या उसको समाप्त करने का कानून बना सकती हैं। अब बात करते हैं हम विधान परिषद में सदस्यों की संख्या की। तो किसी भी राज्य का जो विधानमंडल होता है वह विधानमंडल का द्वितीय सदन या जिसको हम उच्च सदन कहते हैं, विधान परिषद होती है। और संविधान में ऐसी व्यवस्था की गई है कि प्रत्येक राज्यसभा, प्रत्येक राज्य की विधान परिषद में सदस्यों की संख्या उसकी विधानसभा के सदस्यों की एक तिहाई से अधिक नहीं होगी। यानी कि टोटल जितने भी सदस्य होंगे उनका एक तिहाई सदस्य से अधिक उसके विधान परिषद में सदस्य नहीं हो सकते। अगर हम राजस्थान के संदर्भ में देखें तो राजस्थान में जो 200 सदस्य हैं, इसका करेंगे हम एक तिहाई तो तीन का भाग देने पर इसमें आएगा छः अट्ठारह और लगभग हाँ सिक्सटी सिक्स है जो सदस्य वाला अपना राजस्थान में विधान परिषद का जो सदन बन सकता है। और इसके साथ ही कहा गया है कि किसी भी दशा में उसकी सदस्य संख्या चालीस से कम भी नहीं होनी चाहिए, जम्मू कश्मीर को छोड़ के, क्योंकि जम्मू कश्मीर में चालीस से कम सदस्य हैं। तो ये है जो इसमें सदस्यों की संख्या का निर्धारण इस प्रकार होता है। टोटल जितने भी विधानसभा में सदस्य होंगे उनका एक तिहाई सदस्य से अधिक विधान परिषद में नहीं हो सकते हैं, कम से कम चालीस उसमें होने चाहिए, जम्मू कश्मीर को छोड़कर। बात करें सदस्यों का निर्वाचन और मनोनयन का, तो विधानसभा के लगभग पाँच बटा छः सदस्यों का निर्वाचन किया जाता है और एक बटा छः सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। विधान परिषद के वे सदस्य अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं तथा ये चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा होंगे। निम्नलिखित निर्वाचक मंडल विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव करते हैं। अब विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव कौन-कौन करते हैं, तो बात करते हैं स्थानीय संस्थाओं का निर्वाचक मंडल। तो इसमें कौन होता है? समस्त सदस्यों का यथाशक्य निकटतम एक तिहाई उस राज्य की जितनी भी नगर पालिकाएँ हैं, जिला परिषद हैं तथा ऐसी अन्य स्थानीय संस्थाओं के द्वारा चुना जाता है जैसा कि संसद द्वारा कानून निर्धारित करें। इसके अलावा <clears throat> बात करते हैं विधानसभा का निर्वाचक मंडल। तो कुल संख्या के यथाशक्य निकटतम एक तिहाई सदस्यों का निर्वाचन विधानसभा के सदस्य ऐसे व्यक्तियों में से करते हैं जो कि विधानसभा के सदस्य नहीं हैं। अब बात करते हैं स्नातकों का निर्वाचक मंडल। तो ऐसे जो ग्रेजुएट्स होते हैं उनके लिए ऐसे शिक्षित व्यक्तियों का एक निर्वाचन मंडल होता है जो उस राज्य में रहते हैं जिन्होंने स्नातक स्तर की परीक्षा पास कर ली है और या जिन्हें यह परीक्षा पास किए हुए तीन वर्ष से अधिक हो चुका है। यह निर्वाचक मंडल कुछ सदस्यों के यथाशक्य निकटतम एक बटा बारह भाग को चुनता है।
अध्यापकों का निर्वाचक मंडल, इसमें वे अध्यापक होते हैं जो राज्य के अंतर्गत किसी भी राजकीय माध्यमिक विद्यालय या इससे उच्च शिक्षण संस्थाओं में तीन वर्षों से पढ़ा रहे हैं। तो यह निर्वाचक मंडल कुल सदस्यों का यथाशक्ति निकटतम एक बटा बारह भाग होता है। जितना स्नातकों का होता है उतना ही जो अध्यापकों का भी होता है। अब बात करते हैं हम राज्यपाल द्वारा मनोनीत सदस्यों की। तो उपयुक्त प्रकार में कुल सदस्य संख्या के लगभग पाँच बटा छः सदस्यों को निर्वाचित किया जाता है और शेष कुल भाग का एक बटा छः भाग जो सदस्य होते हैं उनको राज्यपाल है जो मनोनीत करते हैं, जो साहित्य, विज्ञान, कला, सहकारिता, समाज सेवा इन क्षेत्रों में अपनी विशेष रुचि रखते हैं। अब बात करते हैं विधानसभा, जो विधान परिषद है उनके सदस्यों की योग्यता क्या होनी चाहिए। तो विधान परिषद की योग्यता के लिए वे ही योग्यताएं हैं जो विधानसभा की सदस्यता के लिए हैं। अंतर केवल इतना सा है कि उसमें 25 वर्ष की आयु होनी चाहिए विधानसभा में और विधान परिषद में इनकी आयु है जो 30 वर्ष होनी चाहिए। इसके अतिरिक्त निर्वाचित सदस्य को उस राज्य की विधानसभा के लिए निर्वाचन क्षेत्र का निर्वाचक भी होना चाहिए। निर्वाचक मंडलों द्वारा विधान परिषदों के कार्यकाल का यह निर्वाचन आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय मत पद्धति के अनुसार होता है। विधानसभा के निर्वाचक मंडल के अतिरिक्त अन्य तीन निर्वाचक मंडल संसद कानून द्वारा निश्चित करती हैं। अब बात करते हैं विधान परिषद के कार्यकाल की। तो विधान परिषद इस दृष्टि से तो स्थायी है कि पूरी विधान परिषद कभी भी भंग नहीं होती है, उससे राज्यपाल द्वारा भी भंग नहीं किया जा सकता। विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष होता है, जबकि विधानसभा होती है उसके कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। सदस्यों का कार्यकाल प्रति दो वर्ष के पश्चात एक तिहाई सदस्य अपना पद छोड़ देते हैं और उनके स्थान पर नए निर्वाचन हो जाते हैं। पदाधिकारी, तो विधान परिषद अपने सदस्यों में से एक सभापति और एक उपसभापति का चुनाव करती हैं और विधान परिषद को इन्हें हटाने का अधिकार भी प्राप्त है। अब बात करते हैं हम विधान परिषद के अधिकार एवं शक्तियाँ तथा कार्य। तो विधान परिषद के अधिकार एवं कार्यों का उल्लेख निम्न रूप में कर सकते हैं। कानून निर्माण संबंधी कार्य, तो धन विधेयक को छोड़ करके अन्य विधेयक राज्य विधानमंडल के किसी भी सदन में प्रस्तावित किए जा सकते हैं तथा ये धन विधेयक दोनों सदनों द्वारा स्वीकृत होने चाहिए। लेकिन इसके साथ ही संविधान की जो अनुच्छेद एक सौ सत्तानवे है उसमें कहा गया है कि यदि कोई धन विधेयक विधानसभा में पारित होने के पश्चात विधान परिषद द्वारा अस्वीकृत कर दिया जाता है या परिषद विधेयक में ऐसे संशोधन करती हैं जो विधानसभा को स्वीकार्य नहीं होते हैं, या परिषद के समक्ष विधेयक रखे जाने की तिथि से तीन माह तक विधेयक पारित नहीं किया जाता है तो विधानसभा उस विधेयक को पुनः स्वीकृत करके विधान परिषद को भेजती हैं। यदि परिषद विधेयक को पुनः अस्वीकृत कर देती है या विधायक विधेयक रखे जाने की तिथि के एक माह बाद तक विधेयक पास नहीं करती हैं या फिर जो परिषद विधेयक में पुनः ऐसा संशोधन करती हैं जो विधानसभा को स्वीकार नहीं है तो विधेयक विधान परिषद द्वारा पारित किए जाने के बिना ही दोनों सदनों द्वारा पारित समझा जाता है। इस प्रकार विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को केवल चार माह तक रोक सकती है, केवल चार माह तक ही किसी विधेयक को रोक सकती हैं और विधान परिषद किसी विधेयक को समाप्त नहीं कर सकती है। कार्यपालिका संबंधी कार्य, तो विधान परिषद के सदस्य मंत्री परिषद के सदस्य हो सकते हैं। विधान परिषद प्रश्नों, प्रस्तावों और वाद विवाद के आधार पर मंत्री परिषद को नियंत्रित कर सकती हैं, किंतु उसे मंत्री परिषद को पदच्युत करने का अधिकार नहीं है। यह कार्य केवल विधानसभा के द्वारा ही किया जाता है। बात करें अगर हम वित्त संबंधी कार्य की, तो संविधान में यह भी स्पष्ट रूप से उल्लेख है कि धन विधेयक केवल विधानसभा के द्वारा ही प्रस्तावित किए जाते हैं, विधान परिषद में नहीं। विधानसभा में जब किसी धन विधेयक को पारित कर सिफारिशों के लिए विधान परिषद के पास भेजती हैं तो विधान परिषद चौदह दिन तक धन विधेयक को अपने पास रोक सकती हैं। यदि वह चौदह दिन के भीतर अपनी सिफारिशों सहित विधेयक विधानसभा को नहीं लौटाती हैं तो विधेयक उस रूप में दोनों सदनों से पारित समझा जाता है जिसे, जिस रूप में उसे विधानसभा ने पारित कर दिया है। अब राज्य विधानमंडल यानी कि राज्य विधानसभा की शक्तियाँ और उनके कार्य। बात करते हैं राज्य विधानमंडल की शक्तियाँ। विधानसभा, विधानमंडल राज्य की व्यवस्थापिका और संविधान के राज्य विधानमंडल को व्यापक शक्तियाँ जो प्रदान की गई हैं। कुछ शक्तियाँ निम्न प्रकार से दी गई हैं। सबसे पहली शक्ति है विधायी विधायी शक्ति। तो विधायी शक्ति में क्या होता है कि किसी राज्य के विधानमंडल को सामान्यतया उन सभी विषयों पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त है जो राज्य सूची में और समीपवर्ती समवर्ती सूची में दिए गए हैं। साधारण विधेयक राज्य विधानमंडल के किसी भी सदन में प्रस्तावित किए जा सकते हैं, किंतु इनके संबंध में अंतिम शक्ति विधानसभा को ही प्राप्त होती है। अगर बात करें हम वित्तीय शक्ति की, तो विधानमंडल मुख्यतः विधानसभा को जिसको हम बजट कहते हैं, विधानसभा से स्वीकृत होने पर ही शासन के द्वारा आय व्यय से संबंधित कोई कार्य किया जा सकता है और विधानमंडल से विनियोग विधेयक पास करने पर ही सरकार संचित निधि से व्यय हेतु धन निकाल सकती है।
बात करें प्रशासनिक शक्तियों की, तो प्रशासनिक शक्तियों में संविधान द्वारा राज्यों के क्षेत्र के संसदात्मक व्यवस्था स्थापित किए जाने के कारण राज्य मंत्रिमंडल अपनी नीति और कार्यों के लिए विधानमंडल विशेषतया विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती हैं। राज्यसभा या विधानसभा या विधान परिषद के सदस्यों द्वारा मंत्रियों के उनके विभागों के संबंध में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। मंत्रिमंडल के विरुद्ध निंदा या आलोचना का प्रस्ताव पारित किया जा सकता है। काम रोको प्रस्ताव भी पारित किया जा सकता है। इनके अतिरिक्त विधानसभा के द्वारा अविश्वास प्रस्ताव भी पास किया जा सकता है, जिसके कारण मंत्रिमंडल को पद त्याग करना होता है। संविधान में संशोधन की शक्ति। हमारे संविधान की कुछ धाराएँ ऐसी हैं जिनमें संशोधन के लिए जरूरी है संविधान संसद द्वारा विशेष बहुमत के आधार पर पारित प्रस्ताव को कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडलों द्वारा स्वीकार किया जाए। तो राज्य विधानमंडलों को संविधान संशोधन प्रस्तावित करने का अधिकार नहीं है। राज्य विधानमंडल तो केवल अनुसमर्थन या फिर अस्वीकृति कर सकते हैं। बात करते हैं निर्वाचन संबंधी शक्ति, तो राज्य की जो विधानसभा के निर्वाचित सदस्य हैं वो राष्ट्रपति तथा राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन में भाग लेते हैं। अब बात करते हैं राजस्थान विधान परिषद के गठन की प्रक्रिया और वर्तमान स्थिति के बारे में। राजस्थान में वर्तमान में राज्य विधानमंडल का प्रथम सदन ही है, जिसे विधानसभा के नाम से जाना जाता है। विधानसभा विधान परिषद के गठन संबंधी प्रस्ताव विधानसभा ने पास करके केंद्र सरकार की अनुमति व अनुमोदन हेतु भेजा है। वर्तमान में गठन संबंधी प्रस्ताव केंद्र सरकार के पास है, अतः राजस्थान में विधानमंडल का द्वितीय सदन नहीं है। केंद्र सरकार के द्वारा अनुमोदन के पश्चात गठन की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी जाएगी। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे राज्य कार्यपालिका के बारे में, जिनमें हम पढ़ेंगे मुख्यमंत्री, राज्यपाल और मंत्रिमंडल के कार्य एवं शक्तियों के बारे में। ये वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएँ, और आपके मन में इससे संबंधित और कोई प्रश्न हो तो ज़रूर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखें। ये ऑथेंटिक किताब है कक्षा दस की विज्ञान, सामाजिक विज्ञान का ये पाठ हमने पढ़ा जिसका नाम है राज्य सरकार। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा आने वाले एग्जाम्स के लिए। अगले वीडियो में हम राज्यपाल, मुख्यमंत्री और मंत्रिमंडल से संबंधित महत्वपूर्ण उनकी शक्तियों, कार्यों के बारे में, उनकी योग्यता और संविधान के प्रमुख अनुच्छेद के बारे में चर्चा करेंगे। आप चाहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जल्दी ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत।